नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका अपने YouTube channel IGNOU study point में। मैं आपका दोस्त डॉक्टर संदीप वर्मा आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम अब लेकर आए हैं एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट न्यूज़, जो कि दिसंबर सेशन बच्चों के एग्ज़ाम होने थे दोस्तों। उन बच्चों के लिए हम बढ़िया सी न्यूज़ लेके आए हैं कि वो एग्ज़ाम IGNOU यूनिवर्सिटी ने जो है कैंसिल कर दिए हैं दोस्तों। तो उसके लिए जो न्यूज़ है आप कंप्लीट वीडियो को देखिए, आपको डिटेल से बताएंगे कि क्या नोटिफिकेशन रहा है, क्या उसके अंदर रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले अगर आप हमारे YouTube channel IGNOU study point पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों इसके अंदर बताया गया कि upon the outburst the infection growth तो new variant of corona virus Omicron and the weekend curfew is various part of country the December 2021 term and examination of the Indira Gandhi National Open University scheduled to be held from 20 January 2022 to 23 February 2022 has been postponed will till further notification. तो दोस्तों जो कि कोरोना वायरस के कारण जो कुछ जगह पर जो कर्फ्यू लगा दिया गया है, बंद कर दिया गया है, उसको देखते हुए जो है दिसंबर सेशन के जिन बच्चों के एग्जाम होने थे दिसंबर 2021 सेशन के, जो कि डेट IGNOU ने दे रखी थी 20 जनवरी 2022 से लेकर 23 फरवरी 2022 तक, तो दोस्तों उनको जो IGNOU यूनिवर्सिटी ने क्या कर दिया है, पोस्टपोन कर दिया है दोस्तों। उसके आगे क्या बोला है इन्होंने, the next schedule of examination will be published on the university website at least 15 days before जो है कमिटमेंट ऑफ एग्जामिनेशन। दोस्तों आगे जो भी नोटिफिकेशन रहेगी एग्जाम से रिलेटेड, जो डेट कब दी जाएगी, जब भी एग्जाम लिया जाएगा उससे 15 दिन पहले आपको IGNOU की यूनिवर्सिटी पे जो है आपको नोटिफिकेशन डाल दिया जाएगा दोस्तों कि आपके एग्जाम इतने दिन बाद में होंगे। अभी तक कोई प्रमोट का कोई नोटिस नहीं है, किसी को प्रमोट नहीं किया है उन्होंने। ओनली फर्स्ट ईयर जो जून सेशन के बच्चे थे, जून के अंदर जिनके एग्जाम होने थे, उनको प्रमोट किया था दोस्तों। अभी तक दिसंबर सेशन में किसी भी बच्चे को प्रमोट नहीं किया है, सिर्फ उन्होंने अभी तक जो एग्जाम को पोस्टपोन्ड का नोटिफिकेशन डाल दिया है। किसी भी बच्चे के अभी कोई एग्जाम नहीं होंगे दोस्तों, IGNOU ने ये नोटिफिकेशन डाल दिया है दोस्तों। तो दोस्तों कैसे लगी आपको हमारी ये न्यूज़, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों। अगर किसी के असाइनमेंट पेंडिंग रहते हैं, अभी तक असाइनमेंट जिसने जमा नहीं करवाए हैं, जनवरी 2021 सेशन में जिन बच्चों के एडमिशन थे first year second year final year जो भी है, या फिर जिन बच्चों ने जून 2021 के अंदर जिन बच्चों के असाइनमेंट रह गए थे कि उन कुछ बच्चों के, तो दोस्तों वो बच्चे अपने असाइनमेंट जमा करवा दें। उसकी लास्ट डेट जो कितनी है, 15 जनवरी है दोस्तों, वो अपने असाइनमेंट जमा करवा दें दोस्तों। अगर किसी को सोलवर्ड असाइनमेंट चाहिए या फिर किसी को hand written hard copy assignment चाहिए तो हमारे से मिल जाएगी। दूसरा नोटिफिकेशन दोस्तों, जिन बच्चों का जुलाई 2021 सेशन में एडमिशन है, चाहे वो फर्स्ट ईयर में है, चाहे सेकेंड में, चाहे थर्ड ईयर में, फाइनल में, जिसमें भी है दोस्तों, उन बच्चों के सभी के सोलवर्ड असाइनमेंट आ चुके हैं दोस्तों और क्वेश्चन पेपर भी आ चुके हैं। जिस भी बच्चों को उनके जो असाइनमेंट है वो मार्च 2021 के अंदर सबमिट होंगे दोस्तों। तो दोस्तों जिस भी बच्चे को सोलवर्ड असाइनमेंट चाहिए या फिर हैंड रिटन हार्ड कॉपी चाहिए, बने बनाए असाइनमेंट चाहिए, तो वो हमारे से प्राप्त कर सकता है। मेरा नंबर नोट कर लीजिए, triple nine two nine three one one zero nine. इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप कीजिए।
आप मेरे से कोई भी जानकारी ले सकते हैं और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में और टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं, जहां पर आपको इग्नू की सभी जानकारी मिलेगी और आपको ऑनलाइन क्लास लगाने के लिंक भी मिलेंगे। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।